बुरहानपुर में एक पत्रकार वार्ता लेकर उपसरपंच संघ के प्रदेश अध्यक्ष लोकेंद्र गुर्जर ने बताया कि सहायक सचिव अपने तानाशाही मनमानी करते हैं, सरपंच भी उपसरपंच को मान सम्मान नहीं देते। इसके लिए शनिवार उनतीस अक्टूबर को गुर्जर भवन में उपसरपंच सम्मेलन करवाया जा रहा है, जिसमें गठन किया जाएगा कि जो सरकार हमको साथ देगी हम उसके साथ में रहेंगे, विपक्ष हमारा साथ देगी तो हम विपक्ष के साथ में रहेंगे। आने वाले चुनाव में जो हमें साथ देगा हम उसी का साथ देंगे। पत्रकार वार्ता में दिलीप बिरला, सह संरक्षक पंकज पाटिल, क्षेत्र सहयोगी योगेश भाई मौजूद रहे।
आप बताइए, आज किस बात के लिए आपने पत्रकार वार्ता ली?
अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उनतीस तारीख सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक उपसरपंच संघ का जिले अध्यक्ष जनपद स्तर पर कार्यकारिणियों की घोषणाएं कल होगी, इसलिए हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और सरकार को दो टूक समझाने की बात कही कि पंच और उपसरपंचों की अवहेलना जो आज़ादी से लेकर अब तक हो रही है और अब तक बर्दाश्त उपसरपंच करते आए हैं और पंच भी करते आए हैं, अब किसी प्रकार से कोई कोताही बरती नहीं जाएगी और इसी किसी प्रकार से अब ये विरोधाभास सहन नहीं किया जाएगा और अवहेलना भी सहन नहीं की जाएगी। इसलिए सरकार जो हमारे पंचों और उपसरपंचों को अधिकार दिलाने की बात करेगी, अधिकार दिलाने के लिए प्रयास करेगी और पंचायती राज में अधिकार लाएंगे तो ही हम उस सरकार के साथ रहेंगे, वो सरकार को मौका देंगे। अन्यथा विपक्ष यदि चुनावी मैनिफेस्टो में ला ले आता है कि पंचों और उपसरपंचों को हम सरकार में आए तो उनको अधिकार दिलाएंगे, तो हम उनके साथ जाएंगे, क्योंकि पंचों और उपसरपंचों के साथ जो भेदभाव हो रहा है, स्वाभिमान के साथ ठेस पहुंच रही है, सचिव सुनने के लिए तैयार नहीं है, सहायक रोजगार समझने के लिए तैयार नहीं है और सरपंच किसी प्रकार से कोई मान सम्मान देने के लिए तैयार नहीं है, जबकि ये तीनों मिलकर के जमीन स्तर पर हमारे सामने पंचों और उपसरपंचों के सामने इतना भ्रष्टाचार योजनाओं में, शासन की योजनाओं में कर रहे हैं, उसके बाद भी वो बच जाते हैं, उन पर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई आज तक नहीं हुई। कभी हमने सुना नहीं किसी सरपंच, सचिव और इनको कोई आजीवन कारावास हुआ हो किसी भ्रष्टाचार के मामले में।
आपका नाम और पद बताइए।
मेरा नाम लोकेंद्र गुजर, मध्य प्रदेश उपसरपंच संघ प्रदेश अध्यक्ष हूँ।
बुरहानपुर से शकील खान की रिपोर्ट।